गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स बेटा आज हम पढ़ेंगे कक्षा दसवीं में वाच्य परिवर्तन। वाच्य का शाब्दिक अर्थ है वाणी, कथन अथवा बोलने का विषय। वाच्य शब्द अंग्रेजी के वॉइस का हिंदी रूप है। वाच्य की परिभाषा, वाक्य की वह रूप रचना जिससे पता चले कि क्रिया को मुख्य रूप से चलाने वाला कर्ता है, कर्म है अथवा भाव है। वाच्य के प्रकार। हिंदी व्याकरण में वाच्य तीन प्रकार के हैं, कर्तृवाच्य, कर्मवाच्य और भाववाच्य। कर्तृवाच्य, जिस वाक्य में क्रिया के लिंग और वचन कर्ता के अनुसार होते हैं वहाँ कर्तृवाच्य होता है, अर्थात क्रिया को करने वाला कर्ता प्रधान होता है, उसी के अनुसार क्रिया चलती है। जैसे बालक दूध पीता है, मैंने खाना खा लिया है, श्याम दिल्ली गया था। कर्तृवाच्य में अकर्मक और सकर्मक क्रिया वाले वाक्य होते हैं। अकर्मक क्रिया जानने के लिए कर्ता से क्या और कैसे प्रश्न किए जाते हैं। इन प्रश्नों के उत्तर नहीं मिलते हैं तो वहाँ अकर्मक क्रिया होती है। अकर्मक क्रिया में आमतौर पर जो शब्द आते हैं, हंसना, रोना, खेलना, खाना, उड़ना, सोना आदि। सकर्मक क्रिया क्या और किसे, प्रश्नों के उत्तर जब हमें मिल जाते हैं वहाँ सकर्मक क्रिया होती है, जैसे पढ़ना, लिखना, गाना, काम करना आदि। कर्तृवाच्य के निषेधात्मक वाक्य कर्मवाच्य और भाववाच्य में बदले जा सकते हैं। कर्तृवाच्य के सकारात्मक और नकारात्मक वाक्यों में क्रिया के साथ सक जोड़ दिया जाता है। कर्मवाच्य, कर्मवाच्य में कर्म की प्रधानता होती है, उसी के अनुसार लिंग और वचन होते हैं। इसमें द्वारा, के द्वारा अथवा से का प्रयोग किया जाता है। जैसे मोहन द्वारा पत्र लिखा जाता है, मुझसे दूध पिया जाता है, पुलिस के द्वारा चोर पकड़ा गया। कर्मवाच्य में सकर्मक क्रिया वाले वाक्य ही होते हैं, जैसे पिताजी के द्वारा अखबार पढ़ा गया था, मुझसे काम नहीं किया गया। कर्मवाच्य के वाक्यों में अक्सर क्रिया के साथ जा लगाया जाता है, जैसे सोया जाता है, खाया जाता है, पिया जाता है, रोया जाता है आदि। भाववाच्य, भाववाच्य में कर्ता और कर्म नहीं बल्कि भाव प्रधान होता है। भाववाच्य में निषेधात्मक वाक्यों में केवल से का प्रयोग किया जाता है, जैसे मेरे भाई से सोया नहीं गया, माँ से तो अब बिल्कुल नहीं चला जाता, यहाँ मुझसे नहीं बैठा जाएगा, उससे खड़ा भी नहीं हुआ जाता।
भाववाच्य में अकर्मक क्रिया वाले वाक्य आते हैं। भाववाच्य में क्रिया हमेशा अन्य पुरुष पुल्लिंग एक वचन में रहती है। भाववाच्य और कर्मवाच्य के जो निषेधवाचक वाक्य होते हैं उनमें कर्ता के साथ से का प्रयोग होता है। हिंदी में कर्मवाच्य तथा भाववाच्य के वाक्यों में कर्ता का लोप भी कर दिया जाता है। जैसे पेड़ नहीं काटा जा रहा, कपड़े नहीं धुल रहे, मकान खाली कर दिया गया, हल चलाया गया। इन वाक्यों में पहले वाक्य में मजदूर से पेड़ नहीं काटा जा रहा में मजदूर से ये वाक्य में नहीं दिया गया है। मशीन में कपड़े धोए जाते हैं, किराएदार द्वारा मकान खाली कर दिया गया, खेत में हल चलाया जाता है, इन शब्दों का लोप कर दिया गया है।